Hello everyone, welcome to electrical department. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे की एक नई भर्ती के बारे में। यस, रेलवे की तरफ से 2024 में टीटीई की पोस्ट पर वैकेंसी आने वाली है और इस वैकेंसी के बारे में आप लोगों को यूट्यूब या TELEGRAM के माध्यम से अपडेट मिल चुका होगा। बिल्कुल सही न्यूज़ है कि रेलवे में टीटीई की पोस्ट पर वैकेंसी आने वाली है। तो आज के इस वीडियो में हम आने वाली RAILWAY TTE भर्ती के बारे में फुल डिटेल्स में देखेंगे। इस वीडियो में देखेंगे कि RAILWAY TTE vacancy का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, पोस्ट पर वैकेंसीज आएंगी, एज लिमिट क्या होगा, क्वालिफिकेशन क्या होगा, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन एलिजिबल है, exam pattern क्या होगा और इसका एग्जाम का सिलेबस क्या होगा और नोटिफिकेशन जो है RAILWAY TTE की पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन कब तक आएगा और इसमें आपको इन हैंड सैलरी कितना मिलेगा, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। रेलवे ने अपना एकेडमिक कैलेंडर जो है वो जारी कर दिया गया है कि एनटीपीसी हो गया, आरआरबी जेई हो गया और ग्रुप डी हो गया, सारी वैकेंसी का जो ऑफिशियल कैलेंडर है वो रेलवे ने जारी कर दिया गया है। उसी के अंडर में RAILWAY TTE की भर्ती देखने को आपको मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में डिटेल में आपको बताएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक ओवरव्यू दे दें, जो ये वैकेंसी है RAILWAY TTE रिक्रूटमेंट, ये कंडक्ट कराया जाएगा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी कि आरआरबी के थ्रू ये वैकेंसीज आएगा। इसमें ये जो टीटीई की पोस्ट होती है इसका पूरा नाम होता है ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर और ये जो पोस्ट है आपका ग्रुप सी का पोस्ट है। इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें कितनी टोटल वैकेंसी आएगी। तो वैकेंसी के बारे में बात करें तो आपको 7700 प्लस वैकेंसी देखने को मिल जाएगा, इससे ज़्यादा वैकेंसी नहीं आएगा। टीटीई की जो वैकेंसी है वो अभी तक प्रमोशन के थ्रू भरा जाता था, लेकिन इस बार ये वैकेंसी है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू भरा जा सकता है। तो रेलवे ने इसके रिगार्डिंग पहले ही एग्जाम कैलेंडर जारी कर दिया है और यहाँ पर जो आपका टीटी की वैकेंसी इस बार आएगी वो एनटीपीसी के अंडर में आएगी, यानी कि एनटीपीसी के थ्रू इसमें टीटी की पोस्ट के लिए वैकेंसी आएगी। एनटीपीसी यानी कि नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के अंडर में ये वैकेंसीज निकाली जाएंगी इस बार टीटीई की पोस्ट पर। इसमें हम बात करते हैं अगर फॉर्म फीस का, तो यूआर, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये अप्लाई फीस लगता है और एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पर दो सौ पचास रुपये अप्लाई फीस लगता है। बात करते हैं इसमें एज लिमिट का, तो जो मिनिमम एज है इसमें 18 साल रखा गया है और मैक्सिमम एज 30 साल। रूल के अकॉर्डिंग इसमें भी एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसमें एज का कोई इशू नहीं आएगा क्योंकि इसमें मैक्सिमम एज 30 साल रखा गया है। लेकिन यहाँ पर ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर 3 साल का छूट और एससी एसटी के लिए यहाँ पर 5 साल का छूट आपको देखने को मिल जाएगा। जब भी वैकेंसी आएगा तो एज का कोई इशू नहीं होगा, 18 से 30 साल के जो कैंडिडेट्स हैं वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही अगर आप ओबीसी, एससी या एसटी के हैं तो आपको 3 साल और 5 साल का छूट देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का। तो RAILWAY TTE की जो वैकेंसी आने वाली है इसमें मिनिमम जो क्वालिफिकेशन रखा जाता है वो ट्वेल्थ पास होता है, यानी कि अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप इन वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप टेंथ या फिर टेंथ के बाद आपने डिप्लोमा किया है तो भी इसमें एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो टेंथ, टेंथ प्लस जो डिप्लोमा होता है वो ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट ही माना जाता है। तो मिनिमम क्राइटेरिया इसमें ट्वेल्थ ही है, तो टेंथ और डिप्लोमा वाले भी इसमें एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जो टीटी की वैकेंसी है उसमें सिलेक्शन प्रोसेस जो होता है आपका दो स्टेज में कंप्लीट होता है। मेनली दो स्टेज में कंप्लीट होता है, वैसे कहने को तो चार स्टेज होता है इसमें। Stage one computer based test, stage two CBT two होता है, इसके बाद मेडिकल होता है, इसके बाद डीवी होता है। तो लेकिन मेनली इसमें दो स्टेज होता है और दोनों स्टेज जो होता है आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इसका जो सीबीटी वन का सिलेबस होता है वो किस प्रकार से होता है, कौन कौन से सब्जेक्ट के क्वेश्चन आते हैं। तो जो आपका सीबीटी वन होता है, आपको बता दें ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है। मेन आपका होता है स्टेज टू, लेकिन स्टेज वन आप जब क्वालिफाई करेंगे तब आपको स्टेज टू के लिए कंसीडर किया जाएगा। स्टेज वन की बात करें तो इसमें सीबीटी एग्जाम होता है, जिसमें मैथमेटिक्स के तीस क्वेश्चन होते हैं तीस मार्क के, और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के भी तीस क्वेश्चन होते हैं तीस मार्क के। इसके बाद इसमें जनरल अवेयरनेस के भी चालीस क्वेश्चन आते हैं और चालीस मार्क के होते हैं। इस प्रकार से आपका जो सीबीटी वन होता है वो हंड्रेड मार्क का होता है और इन हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको नाइन्टी मिनट का टाइम दिया जाता है। और रेलवे के सभी सभी जो एग्जाम होते हैं उसमें वन बाई थर्ड का निगेटिव मार्किंग देखने को मिलता है। तो टीटी की वैकेंसी में भी जो सीबीटी वन है आपका, इसमें भी वन बाई थर्ड का निगेटिव मार्किंग होता है। सीबीटी वन की बात करें तो यह केवल क्वालिफाई करना होता है। स्टेज वन क्वालिफाई होने के बाद कैटेगरी वाइज, जोन वाइज एक कट ऑफ बनता है और अगर आप कट ऑफ को क्लियर करते हैं तो आप सीबीटी टू के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं। ठीक है, स्टेज वन आपका जो यानी कि जो सीबीटी वन है इसका आपके मेरिट से जो आपका फाइनल मेरिट तैयार किया जाता है, स्टेज वन के मार्क से कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो जब आप स्टेज वन क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप स्टेज टू के लिए बुलाए जाते हैं, मतलब कि आपका स्टेज टू का एग्जाम होता है। स्टेज टू के exam pattern की बात करें तो इसमें सौ के बजाय इसमें एक सौ बीस क्वेश्चन टोटल होते हैं, यानी कि इसमें मैथमेटिक्स के पैंतीस क्वेश्चन होते हैं, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के पैंतीस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन होते हैं। इस प्रकार से टोटल एक सौ बीस मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं और इसको सॉल्व करने के लिए आपको नब्बे मिनट का समय दिया जाता है और इसमें भी वन बाई थर्ड का निगेटिव मार्किंग होता है। ठीक है, स्टेज टू यानी कि जो सी बी टी टू है आपका, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इस एग्जाम में जो आप मार्क लाते हैं उसी के बेस पर आपका फाइनल सिलेक्शन इसमें होता है। यहाँ पर देख सकते हैं सी बी टी वन और सी बी टी टू का डिटेल सिलेबस दिया गया है, इसको हम TELEGRAM पर भेज देंगे, आप लोग इस सिलेबस के अनुसार से तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद इसमें स्टेज थ्री की बात करें तो आपका इसके बाद सी बी टी टू अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपका इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। इसके बाद आपका इसमें मेडिकल टेस्ट होता है। मेडिकल टेस्ट की बात करें तो एलपी की तरह इसमें नहीं होता है, इसमें बी टू मेडिकल टेस्ट चलता है। B two B two standard level क्या होता है या आप इंटरनेट पर देखेंगे आपको पता चल जाएगा। नॉर्मली बी टू तो सबका होता ही है, तो आप मेडिकल एग्जामिनेशन आसानी से क्वालिफाई कर जाएंगे। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि बी टू का जो मेडिकल स्टैंडर्ड होता है वो क्या रखा जाता है। बात कर लेते हैं इसमें जो RAILWAY TTE की वैकेंसी है, इस पोस्ट पर आपको क्या सैलरी देखने को मिलेगा। तो आपको बता दें जो टीटीई यानी कि वैकेंसी है ये, इस ये ग्रुप सी का पोस्ट है, यानी कि इसमें आपका जो ग्रेड पे होता है वो दो हज़ार ग्रेड पे होता है। लेवल थ्री की ये लेवल थ्री का ये पोस्ट होता है और इसमें आपका जो बेसिक पे होता है वो इक्कीस हज़ार होता इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये बेसिक पे होता है। लेकिन इसमें अदर अलाउंस, कई प्रकार के अलाउंस मिलते हैं, डी ए हो गया, एच आर ए हो गया, तो सभी अलाउंस मिला दे तो आपका इनिशियल जो सैलरी बन जाता है अड़तीस हज़ार रुपये पर मंथ टीटीई की पोस्ट पर आपको सैलरी देखने को मिलेगा, जो कि एक अच्छा सैलरी है। अब बात आती है टीटीई का क्या काम है, तो आप लोगों ने कभी ना कभी ट्रेवल किया होगा तो टीटीई का काम होता है जो आप टिकट लेके जाते हैं उसको चेक करना, ठीक है। तो आप लोगों को इसके बारे में पता होगा टीटीई के क्या काम होता है। तो इसमें वैकेंसीज आने वाली हैं। अब आपको बता दें इसमें वैकेंसीज कब आएंगी। देखिए रेलवे जो आरआरबी है वो डिसाइड कर चुका है कि अब हर ईयर आपका डिफरेंट पोस्ट पर वैकेंसीज आएगी और यहाँ पर 100% क्लियर है कि टीटीई की पोस्ट पर वैकेंसी इस बार आ रही है। पर देख सकते हैं आरआरबी रिक्रूटमेंट के लिए जो एनुअल कैलेंडर जारी किया गया था उसमें एनटीपीसी की वैकेंसी कब आएगी तो उसमें पूरा डिटेल दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं non technical popular category under graduate यानी कि जो ट्वेल्थ वालों के लिए वैकेंसी है लेवल टू एंड लेवल थ्री की, इसी में आपका टीटीई की टीटीई की वैकेंसी आएगी और जो वैकेंसी आएगी जुलाई मंथ में आएगा। तो जब जुलाई मंथ में वैकेंसी आएगा उसके बाद से आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो ये था आरआरबी की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट कि इसमें टीटीई की वैकेंसीज आने वाली हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, इसमें जॉब करना चाहते हैं तो टीटीई की पोस्ट के लिए अभी से तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। सिलेबस और exam pattern हम अपने TELEGRAM चैनल पर शेयर कर देंगे। तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। जैसे ही वैकेंसी आएगा आपको TELEGRAM चैनल पर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।